नमस्कार, डेट है आज की एक नवंबर 2020 और आज कंडक्ट किया गया था TEHSIL WELFARE OFFICER का exam. तो Himachal Pradesh public service commission के द्वारा ये exam कंडक्ट किया गया था। सबसे पहले हम HPGK का सेक्शन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 71 से स्टार्ट होता है। यहाँ पर कहा गया है तो stimulate local economic development, enhance basic service and create well planned rural clusters, the ministry of rural development government of India has clusters. देखिए कितने क्लस्टर जो हैं यहाँ पर स्थापित किए गए हैं, तो ऑप्शन बी सही आंसर होगा। छः क्लस्टर जो हैं स्थापित किए गए हैं। ये क्लस्टर कहाँ कहाँ पर स्थापित किए गए हैं ये भी मैंने आपको बताया था जब ये क्वेश्चन हमने मिशन एच एस में डिस्कस किया था। तो ये क्वेश्चन तो हमने डिटेल में डिस्कस किया था। क्वेश्चन नंबर 72 है, the Sutlej river enter Indian territory at which of the following place. तो सतलुज नदी जो है इंडिया में कहाँ से एंटर करती है, तो ये शिपकिला के समीप ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। शिपकी के पास जो है ये एंटर करती है। क्वेश्चन नंबर 73 है, कमेरी या चोली चोंगी, चदरू, कमरबंद, चालन या सूथन और घास या पुलाव से बने जूता ये किस जनजाति के महिलाओं का पोशाक है? तो ये पोशाक जो है ये पंगवाल्स के लोगों का है। ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 है, which of the following combination is correct. इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन ऐसा है जो करेक्ट है? तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही है। बाख्यांग जो है वो डांस का टाइप है, ये आपको पता होगा किन्नौर में मेल्स के बीच ये डांस परफॉर्म किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 75, 75 है, the most ancient art and architect of Himachal Pradesh is. तो हिमाचल प्रदेश की सबसे पुरानी या फिर सबसे प्राचीन कला और वास्तुशैली कौन सी है? सबसे प्राचीन कला और वास्तुकला जो है वो है Khasas style art. Option C जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 76 है, निम्नलिखित में से किस पेंटिंग स्कूल को राजा उदय सिंह के शासनकाल में पहली बार शाही संरक्षण मिला? Which of the following painting school got the royal patronage first time during the reign of Raja Uday Singh? तो ये चंबा पेंटिंग को मिला था, ये तो आपको पता है। ऑप्शन सी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 77 है, which district of Himachal Pradesh has recorded the highest child sex ratio throughout the country at per 2011 census. 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले ने पूरे देश में सबसे अधिक बाल लिंगानुपात दर्ज किया है? तो ये लाहौल स्पीति के द्वारा किया गया है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number question number 78 है, which of the following is improved used by department of animal husbandry in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश पशुपालन विभाग में से किस कुक्कुट प्रजाति की उन्नत नस्ल को प्रदेश में लेकर आया है? तो ये ऑप्शन सी आइलैंड रेड जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 79 है, which of the following combination is incorrect. तो यहाँ पर आपको बताना है इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन कौन सा, मतलब गलत मेल जो है इनमें से कौन सा है। देखो फागली जो है ये फेमस फेस्टिवल है पत्तन घाटी का, बिल्कुल सही बात है।
और बुमरो जो है ये रिलीजियस फेस्टिवल है रिलेटेड टू एग्रीकल्चर, बिल्कुल सही बात है, ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। और तीसरे नंबर पर हालदा या फिर लोसर जो है new year, new year festival है लाहौल स्पीति में, बिल्कुल सही बात है। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर डी जो है वो है छो थांग जो है वो क्या है, छो थांग जो है वो फेस्टिवल ऑफ दियाज है क्या, तो ये फेस्टिवल ऑफ दियाज नहीं है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ये इसका सही आंसर है। Question number 80, who is the author of book Shimla past and present, Shimla past and present किताब के लेखक कौन है? ये क्वेश्चन भी हमने कई बार डिस्कस किया था जब भी किताबों का नाम आता था। Option A E J Buck जो है वो सही आंसर है, ये इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 81 है, 81 है यहाँ पर आपको मैच करना है। देखिए रोहतनी कैसल बिल्डिंग आपको पता है किसके साथ रिलेट करेंगे इसको आप, ए, इसको आप ए ओ ह्यूम के साथ जो है रिलेट करेंगे। ए ओ ह्यूम के मन में यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना का विचार आया था। कालका शिमला रेलवे लाइन को किसके साथ मैच करेंगे, एच एस हैरिंगटन के द्वारा, ऑप्शन ए के साथ। और उसके बाद क्राइस्ट चर्च ऑप्शन 4 देखिए सबसे पहले, तो ऑप्शन 4 को तो आप यहाँ पर सर्च, सर्च कर देंगे जे टी बॉयलो के साथ। तो आपके पास दो ऑप्शन बच जाती हैं, option A and option B. अब तीसरी ऑप्शन जो है इसको किसके साथ करेक्ट किया जाएगा, इसको ऑप्शन ई के साथ जो है मैच किया जाएगा, ओल्ड शिमला बैंक। तो इस क्वेश्चन का कौन सा सही आंसर हुआ, इस क्वेश्चन का जो है वो ऑप्शन ए सही आंसर है। ठीक है, तीसरा थोड़ा सा डाउटफुल था तो तीसरे का आप याद रखिएगा, ये जो मैसर बैरेट एंड को है ये जो है ओल्ड बैंक ऑफ शिमला है, ओल्ड शिमला बैंक की बिल्डिंग का नाम होगा ये। क्वेश्चन नंबर 82 है, name the ruler of Sirmaur who was awarded with the costly robe and was entitled with the salute of 7 guns by British government in lieu of services during 1857 revolt. तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दी गई सेवाओं के लिए निम्नलिखित में से सिरमौर के किस राजा को ब्रिटिश सरकार ने एक बहुमूल्य पोशाक और 7 तोपों की सलामी से सुशोभित किया था? तो ये राजा शमशेर सिंह, शमशेर प्रकाश, ऑप्शन राजा शमशेर प्रकाश जो है वो सही आंसर है। तो ये भी मैंने आपको बताया कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो कौन से राजा सिरमौर के जो थे वो कंटेम्प्रेरी थे, तो वो यहाँ से रिलेट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 83 है, who headed the territorial council which was formed in 15 August 1957। तो 15 अगस्त 1957 को जो टेरिटोरियल काउंसिल बनी थी उसके हेड कौन थे? तो ऑप्शन बी करम सिंह ठाकुर जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 84 है, हिमाचल प्रदेश कौन से नंबर का स्टेट है जिसने हिम स्वयं सर्विसेज को लॉन्च किया है? देखो काफ़ी पहले ये क्वेश्चन डिस्कस हुआ था, जब लास्ट टाइम का हमने ECONOMIC SURVEY डिस्कस किया था तो उस टाइम ये क्वेश्चन डिस्कस हुआ था। तो ये पहला ही स्टेट है हिमाचल ऐसा, ऑप्शन ए सही आंसर है। पूरी कंट्री में पहला ऐसा स्टेट है जिसने हिम स्वयं सर्विसेज को जो है वो स्टार्ट किया है। Question number 85, H R M N nine nine is variety of which type of crop? तो ये एप्पल की वैरायटी है हिमाचल में, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 86 है आपके पास, 86 में कहा गया है at which of the following place yak breeding station.
देखो याक ब्रीडिंग स्टेशन वैसे तो लारी में स्थित है, लारी यहाँ पर ऑप्शन नहीं है, तो ऑप्शन सी या डी में से एक ऑप्शन ये करेक्ट करेंगे, तो इसको थोड़ा सा डाउटफुल ही रखते हैं अभी। क्वेश्चन नंबर 87 है कि निम्नलिखित में से कौन सा hydro electric power project Delhi में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए पेयजल आपूर्ति को पूरा करता है? तो ये है Renuka dam project. Option D जो है वो सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 88 है, अकॉर्डिंग टू 2010-11 सेंसस, ये क्वेश्चन भी हमने कई बार डिस्कस किया था। What is the total percentage of small and marginal farmers, तो जिनके इनके पास कितनी लैंड होल्डिंग है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा 87.95%। ठीक है, तो दो तीन पहले, दो तीन दिन पहले मैंने आपको बताया था कि स्मॉल फार्मर कौन होते हैं, मार्जिनल फार्मर कौन होते हैं। अब यहीं से ये क्वेश्चन लिंक भी हो गया। क्वेश्चन नंबर 89 है, Angora rabbit farm for distribution of rabbit to the breeders are functioning at which of the following place. देखो हिमाचल प्रदेश में से किस स्थान पर अंगोरा खरगोश की फार्म स्थित है? तो ये कंदवाड़ी डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा और नागविन डिस्ट्रिक्ट मंडी में स्थित है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 90 है, Government of India has sanctioned a national project on bovine breeding to Himachal Pradesh. What is the pattern of central assistance of project? तो भारत सरकार के द्वारा हिमाचल प्रदेश को गोजातीय प्रजनन राष्ट्रीय परियोजना को मंजूरी दी गई है। इसमें कितनी सहायता केंद्र सरकार के द्वारा दी जाएगी? तो गिरिराज की एडिशन में ये क्वेश्चन में भी डिस्कस हुआ था। ऑप्शन डी सही आंसर है इसका, 100%। तो 100% जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा असिस्ट किया जाएगा। अब यहाँ पर पूछा गया है कि Himachal Pradesh forest ecosystem climate proving project जो चलाया गया है जर्मनी की सहायता से, वो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में चलाया गया है? तो ये डिस्ट्रिक्ट चंबा और डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में चलाया गया है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 92 में पूछा गया है कि ग्राम पंचायत घर के निर्माण, मरम्मत और उन्नत के लिए दो पॉइंट पाँच जीरो करोड़, दो पॉइंट पाँच जीरो करोड़ की जो सहायता दी गई है वो 50 ग्राम पंचायतों को जारी की है। कौन सी योजना के तहत ये जारी की गई है? तो ये राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान के तहत जारी की गई है। ऑप्शन ए सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 93 है कि इनमें से ये जो मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर है इसके रिलेटेड सही स्टेटमेंट नहीं है। देखो ये जो मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर है इसमें शिकायतों का पंजीकरण होता है, बिल्कुल सही बात है। इसमें नागरिकों के सुझावों और मांगों को एकत्रित किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। इसमें सरकारी योजनाओं से संबंधित जानकारी प्रदान की जाती है, बिल्कुल सही बात है। इसमें तो ऑप्शन डी सही बच गया। अब आपके पास ये स्किल वगैरह यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करवाया जाता, तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 94 है। 94 में कहा गया है कि बेटी है अनमोल योजना से संबंधित कौन सा कथन सही है। देखो बेटी है अनमोल योजना की बात करें तो इस योजना के तहत गर्ल चाइल्ड जो कि बीपीएल फैमिली से बिलोंग करती है उनको बेनिफिट दिया जाता है, बिल्कुल सही बात। दूसरे नंबर पर कहा गया है कि दो गर्ल चाइल्ड तक जो है ये बेनिफिट दिया जाएगा, बिल्कुल सही बात है। और तीसरे नंबर पर कहा गया है कि पंद्रह हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप उनको प्रोवाइड करवाया जाएगा, तो बिल्कुल गलत बात है, ये बारह हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप प्रोवाइड करवाया जाता है।
ऑप्शन वन एंड टू सही आंसर है, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 95 है, 95 में कहा गया है कि सौर सिंचाई योजना से संबंधित कौन सी स्टेटमेंट सही है। देखो, इस योजना के तहत किसानों की आय को 2022 तक डबल करने का टारगेट रखा गया है, बिल्कुल सही बात है। किसानों को जो है 75% से लेकर 100% तक सब्सिडी प्रोवाइड करवाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। और 5850 सिंचाई करने वाले सोलर पंप जो है वो खरीदे जाएंगे सब्सिडी पर, बिल्कुल सही बात है। तो ऑप्शन वन टू एंड थ्री सही आंसर होगा, ऑप्शन डी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 96 है, मुख्यमंत्री शहरी आजीविका योजना से संबंधित कौन सी स्टेटमेंट सही है। इस योजना के तहत 120 दिनों का रोजगार प्रोवाइड करवाया जाएगा क्या? बिल्कुल सही बात है। क्या रजिस्ट्रेशन के 15 दिन के अंदर अंदर ये जो भी होगा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवानी पड़ेगी? बिल्कुल सही बात है। और इसके लिए जो है अपर एज लिमिटेड 62 ईयर्स रखी गई है, तो ये गलत बात है, 65 ईयर्स जो है वो रखी गई है। तो मुख्यमंत्री शहरी आजीविका योजना के बारे में मैंने डिटेल में आपको बताया था, तो उस टाइम ये क्वेश्चन डिस्कस हुआ था। इसका option A one and two statement जो है वो सही है। अब अटल स्कूल वर्दी योजना की बात आ रही है, तो अटल स्कूल वर्दी योजना के तहत जो है एक से लेकर बारह स्कूल बारह कक्षा तक के बच्चों को वर्दी दी जाती है, बिल्कुल सही बात है। क्या एक से लेकर बारह कक्षा तक के बच्चों को बैग भी दिया जाता है? तो बैग तो नहीं दिया जाता एक से बारह तक, बैग सिर्फ दिया जाता है कुछ एक क्लासेस को ही। और उसके बाद इस योजना का उद्देश्य जो है वो कक्षाओं में छात्रों के बीच एक रूपता बनाना है, बिल्कुल सही बात है कि छात्रों को ये ना लगे कि कोई अपर फैमिली से है और कोई लोअर फैमिली से है, किसी के बीच इकॉनमी का कोई गैप है तो वो बच्चों को नहीं लगना चाहिए। तो स्टेटमेंट वन एंड थ्री जो है वो सही है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर होगा। हिम केयर योजना के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है? इस योजना के तहत कैशलेस जो है वो पाँच लाख रुपए का तक किया जाता है, बिल्कुल सही बात है, इतना इतना ट्रीटमेंट जो है वो किया जाता है। और दूसरे नंबर पर कहा जाता है कि all the registered family member with get treatment at per defined package rates and, बिल्कुल सही बात है। और तीसरे नंबर पर कहा गया है कि जो सीरियस बीमारियों से ग्रसित लोग हैं वही यहाँ पर फ़ायदा उठा सकते हैं, तो ये बात गलत है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है, वन एंड टू स्टेटमेंट सही है। अब स्मार्ट सिटी मिशन की बात करेंगे तो स्मार्ट सिटी मिशन की देखिए पहली स्टेटमेंट है कि सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में वरिष्ठ नागरिकों के लिए आवश्यक सुविधाओं के साथ हर विकासखंड में पार्क उद्यान विकसित करेगी। देखो ये तो पंचवटी योजना है ना, हमने कल परसों डिस्कस किया था कि ये पंचवटी योजना के तहत होगा, तो पहली स्टेटमेंट तो गलत है। अगर आप पहली स्टेटमेंट को गलत कर देते हैं तो ऑप्शन ए कैंसिल हो गया, ऑप्शन सी कैंसिल हो गया, ऑप्शन डी कैंसिल हो गया, आपके पास ऑप्शन बी सही आंसर अब आ गया। दूसरी और तीसरी स्टेटमेंट जो है वो सही है। अगला कहा गया है कि एक बूटा बेटी के नाम जो योजना है, इस योजना के बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है। देखो इस स्कीम में जो है क्या होता है कि जो लोग होते हैं उनको बेटी के जन्म पर जो है वो पौधा लगाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है और पौधा दिया भी जाता है। तो पहली स्टेटमेंट तो सही है।
एक प्लांट दिया जाता है, उसके साथ किट भी दी जाती है, तो ये बात भी मैंने आपको बताई थी। तो दूसरी स्टेटमेंट भी सही है। पंचायती राज डिपार्टमेंट इसको मेंटेन करेगा, ऑप्शन डी जो है वो सही है। तो option D one two and three जो है वो करेक्ट है। एच पी जी के का हमने सेक्शन डिस्कस कर लिया। बाकी जब भी ऑफिशियल आंसर की आती है आप एक बार चेक ज़रूर कर लें ताकि कोई भी डाउट आपको यहाँ पर ना रहे, क्योंकि ये ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग नहीं था। So that's all, thank you for watching the video.